Hello friends, welcome on kitchen expert corner. आप हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम और यूट्यूब पे सब्सक्राइब कर सकते हैं। जैसे कि रेसिपी आप देख रहे हो, संक्रांति का टाइम है और ये हैं murmure ke ladoo. Murmure ke ladoo जो हैं ये देखने में जितने ही सिंपल लगते हैं, इसकी रेसिपी जो लोग जानते हैं उनको भी ये काफ़ी सिंपल लगते हैं, पर सच ये है कि ये काफ़ी ट्रिक वाली रेसिपी है और अगर थोड़ी भी गलती हुई तो ये ख़राब हो जाती है। तो फिर मैं आज इसी रेसिपी को बना रही हूँ। तो मैंने पैन गरम कर लिया है बहुत अच्छे से और उसमें मैं मुरमुरे डाल रही हूँ। मुरमुरे थोड़े से अच्छे होने चाहिए, कहने का ये मतलब है वो क्रंची होने चाहिए। अगर मुरमुरे आपके क्रंची नहीं हैं तो आपका ये जो रेसिपी है, ये लड्डू जो है मुरमुरे के, वो अच्छे नहीं बनेंगे। तो अगर आपके पास नया मुरमुरा है तो भी, और अगर आपने डब्बे में रखा है तो भी, एक बार ये स्टेप ज़रूर कर लीजिए, इससे थोड़ा ये क्रंची हो जाता है। देखिए इसका कलर भी हल्का सा रेडिश हो गया है और ये पूरा क्रंची हो गया है। अब मैं एक बाउल में इसको शिफ्ट कर लूँगी। इसी पैन में मुझे गुड़ को भी मेल्ट करना है। तो गुड़ जो है यहाँ एक कटोरी है। मैंने घी लिया है, बिल्कुल हाफ स्पून घी लीजिए और उससे पूरा पैन थोड़ा सा ग्रीस कर दीजिए। बस उससे ये है कि आप जब गुड़ डालते हैं ना तो वो थोड़ा अच्छे से मेल्ट होता है और चिपकता नहीं है। वैसे मुझे डालने की ज़रूरत नहीं थी, पर इसका एक सौंधा सा जो स्मेल आता है ना वो बहुत अच्छा लगता है घी का। तो इस समय मैं इसको मेल्ट करने की कोशिश कर रही हूँ। तो देखिए बिल्कुल धीमी आंच पे, अगर हमने थोड़ा भी इसको तेज़ करके पकाया तो ये पूरी तरह से ख़राब हो जाएगा, जल जाएगा ये। तो मैं उसको बस आपको कंस्टेंटली चलाते रहना है, आपको रुकना नहीं है। तो बस आप उसको ऐसे कीजिए तो ये पूरी इस तरह से मिल जाएगा। और देखिए मेल्ट हो गया ये। और इसमें एक और चीज़ है कि इसको आपको चेक करते रहना है। तो एक बाउल में आप पानी लीजिए और उसको डाल के हमेशा चेक करते रहिए। जैसा चाहिए वो मैं आपको दिखाऊंगी कैसा होना चाहिए, तो वो चीज़ आप उसको हमेशा नोटिस करते रहिएगा। तो फिर ये जैसे मुझे लग रहा है ये हो गया है, तो मैंने सबसे पहले गैस बंद किया है और इसको पानी में मैं डाल रही हूँ। सिर्फ पानी में मैंने डाला है और थोड़ा सा लाइट की प्रॉब्लम है, बट मैं थोड़ा इसको रोशनी में लेती हूँ। तो ये देखिए ये हाथ से बिल्कुल दब जा रहा है। तो ऐसे ही समय पे गैस बंद है और उस समय मुझे ये मुरमुरा डालना है। याद रखिए मुरमुरा अगर ज़्यादा है तो धीरे-धीरे करके डालिए। मेरे पास कम था तो मैंने जल्दी डाला है। और इसको ज़्यादा देर तक नहीं रोकना है। जैसे मैं इसको चला रही हूँ इसी समय आपको इसके लड्डू बना देने हैं। तो देखिए मैंने इसको एक दूसरे बाउल में लेके और बनाना शुरू कर दिया था, क्योंकि ऐसा है कि मुझे कढ़ाई में भी आप रख सकते हैं, थोड़ा-थोड़ा निकाल कर बनाइए, पर मुझे प्रैक्टिस हो गई है तो मैं इसको बाउल में शिफ्ट करके बना रही हूँ। पर आप जैसे मैंने अभी चलाया था ना, उसी समय से आप पानी लेकर हाथ में थोड़ा लगाकर और बनाना शुरू कर दीजिए।
यही टिप सबसे इम्पॉर्टेंट है जिस समय आपको बहुत ही ध्यान से देखना है। और बच्चे मेरे चारों तरफ हैं और वो बस इसको खाने के लिए परेशान हैं कि मम्मा कब आप एग्री हो और हम इसको खाना शुरू करें। तो बस अब देखिए बहुत ही अच्छे लगते हैं murmure keladoo. और बचपन में जिन बड़ों ने भी खाया है उन्हें बस देख के ही याद आ जाता है वो समय कि वो कितना अच्छा होता था। इसमें एक छोटी सी टिप है, अगर आप चाहें तो वो कर सकते हैं, मैंने की है। अगर मैंने इसको अपने किचन काउंटर पे सरफेस पे घी लगाकर और इसको अगर मैंने इसको सिर्फ बिठा दिया है और बिठाने के बाद अगर मैं इसके कट लगा देती हूँ ना, तो ये पतले से लाई बनती है बिहार के साइड में, वो बन जाते हैं। तो देखिए ये भी बहुत अच्छी लगती है खाने में। तो अगर आपका मन हो तो आप इसको राउंड शेप में बनाइए या फिर इसको आ, कतली की तरह, कतली कहते हैं वहाँ पे, कतली की तरह काट कर आप बना सकते हैं। तो एंजॉय कीजिए। Happy Sankranti. Please like and subscribe. Thanks for watching. Bye bye.